विश्म इतिहास के पन्नों में जहां जनवादी लोक्तांत्रिक विवस्था रही वही देश को अपनी शक्ती और ताकती बदौलत जकड लेने वाली तानाशाही विवस्था भी रही इस व्यवस्ता का इतिहास बताता है कि कैसे बेरहमी से जनिता के साथ जुल्ब किये जाते हैं और उन पर कई तरह के कहर बरपाई जाते हैं लेकिन जिस तरह से ताना शाही विवस्ता में एकलोते शाशक का उत्थान होता है उससे कई गुना ज़्यादा उसका भयंकर अंत्थ होता है हुसनी मुबारक हुसनी मुबारक ने लगभग 30 साल तक मिस्र पर एक छत्र रास किया मुबारक पर 900 से जादा लोगों की हत्याओं की भागेदारी का आरोप है यह हत्याओं पिखले साल तब की गई जब लोगतंत्र समर्थक और सरकार विरोधी प्रदर्शनकारी उनके खिलाफ बगावत कर रहे थे और इसके बाद मुबारक को सत्ता छोड़नी पड़ी थी किसी ने भी शायद ये नहीं सोचा था कि 1981 में अन्वर्थ सादाद की हत्या के बाद उप राश्टपती के पत पर मौजूद बेहत कम जाने पहचाने नाम हुसनी मुबारक को राश्टपती का पत सौपा जाएगा और वो इतने सालों तक इतने दश्कों तक देशी कमान समाले रहेंगे अन्वर्थ सादाद की हत्या इसलामी चरम पंथियों ने काहिरा में एक सैनिक परेट के दौरान की थी और मुबारक खाके शाली रहे कि उन्हें गोली नहीं लगी हरा की बोसवक्त उनके बगल में मौजूद थे उसके बाद हुसनी मुबारक पर कम से कम छे बार जान लेवा हमले हुए और वो हर बार बचे वो उस वक्त बाल बाल बचे जब उन्नीस सो पिक्चैनवे में अफरीकी देशों के शिकर सम्मिलन में भाग लेने के लिए इधोपिया गए जहाओं की लेमोजिन कार को निशाना बनाया गया गोलियों को छकाने के हुनर में माहिर पूर वायुसेना कमांडर मुबारक पश्टमी देशों के विश्वस्निय सयोगी रहे और इसी कारण वो अपने देश में शक्तिशाली वख्ष को परास्त करने में काम्याब रहे वास्व में जबसे हुस्निय मुबारक में सब्ता संभाली उन्होंने मिस्र पर अर्द सैनिक शाषक के दौर पर राज़ दिया अपने पूरे काल में उन्होंने देश को आपात काल खानून के दहट चलाया और सरकार को किरफ्तारी और वन्यादी सुतंता को कुचलने की पूरी आज़ा दी थी हुस्निय मुबारक के 30 साल के प्साषन में आपात काल जैसे हालात रहे क्योंकि कहीं भी पांच से ज़्यादा द्यक्तियों को एकठा होने पर पाबंदी थी एक गरीब परिवार से तालूख रखने वाले मुबारक ने बेशुमार दौरत एकठी की कहा जाता है कि 30 सालों के साषन काल में हुस्नि मुबारक की अपूद दौलत 70 अरब डौलर तक जा पहुची हुस्नि मुबारक के 30 साल की ताना शाही को खाड फेकने के लिए सड़कों पर उतरे प्रदशन कारी और वो अंदोलन को अंजाम तक पहुचाने के लिए सड़कों पर बस गए काहिरा के तहरीर चौक के आसपास के मैदान और सड़के लाखों प्रदशन कारियों से भरी हुई नजर आने लगी तहरीर चौक अरब करांती की नजीर बन गया और आखिरकार हुसने मुबारक को सत्ता से बेधकल होना पड़ा मिसर की अदालत ने हुसने मुबारक को अमर कहती सजा सुनाई दस महीने की सुभाई के बाद हुसनि मुबारक को सजा सुनाया जाने पर काहिरा में जश्ण मनाया गया मुबारक के खिलाव प्रोटेशन के दौरान मारे गए लोगों के लिश्टेदारों में खुशी की लेहर दौड गई सजा सुनाए जाने के कुछ दिन बाद ही हुसने मुबारक बुरी तरह बिमार हुए और ब्रेंस्टोक के चलते कॉमा में चले गए जहां वो फिलाल अभी तक जिन्दगी और मौत के बीच चूज रहा है जनता के लिए वरूंगोयल की रिपोर्ट